और मद्धिपर्देश में सरकार शुक्षा को बहतर बनाने के लिए नई नई योजनाओं की घोशना कर रही है जिसमें बहतर पढ़ाई के साथ नई भबनों के निर्माड कर सर्व सुविधाएं उपलब्ध कराय जाने की बात भी कही जा रही है लेकिन पूर्ब में कई सालो संचालित सरकारी स्कूलों में संचालित सुविधाओं की और किसी का भी ध्यान नहीं है नर्वर शुक्षा विकास संचालित सरकारी स्कूलों में सुविधाएं सिर्फ नाम के लिए हैं यहां पर बाउंडरिवाल के नाम पर संपूर्ण राशी निकलने के बाद भी बाउं स्कूल एतक्ता आहनल किलिए योजना के तहत पानी के टेंकी है किने के लिए नल भी नहीं लगाए गये हैं लेकिन पढ़ने फाले या पर पानी नहीं है बतला पानी पीने के लिए हैं पीने के लिए नहीं है तो यह बेटा कब से पानी नहीं है यह पर आम तीन साल सी पढ रहे हैं और यह यह सोचाले बगेरा आप लोग को जाने के लिए यह स्वाचाले पानी किना हुने कारण गंदी है अजय उसमें सफाई नीजिया इस पड़िए भाटल में पानी लेकर अदे आते हैं और अम्दील आते हैं तराइब हैं जो रहे हैं तो बिद्धियाले में बंद्गी कर जाते हैं मभीजियां और यहारी स्कूल की जो बाहर बरंडा बैठानी कि तीजिए यह कि हमारी जो रूम में बेच्छी ग्राइस पढ़ाया था क्योंकि अंदर बना रहता हुपर सेबुट वक्ति है समिंट कंक्रीड तो कभी बच्चों पानी की विवस्ता के लिए अधिक परिक्ष्ट कराएंगे और शीगरी इसका पुस्ता बरिष्ट कार लेगों बेजा जाएगा ताकि यह जो पानी की विवस्ता में कमी है वो दुरुस्त कराएंगे और इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे सहयोगी कमर खान हमारे साथ में जड़गा हैं कमर जिस परकार से हमने स्कूलों की बदहाली देखी पानी की टंकी देखी शोचालों का हमने हाल देखा सरकार की फाइल से योजनन निकली बजट निकला लेकिन वो जो सरकारी स्कूल है उनकी बहत्री के लिए वो काम नहीं आ पाया है आखिर वो बजट किस की जिब में चला गया कमर मनीश जैसा कि मैं बता दू यह पूरे बिर्यो सरकारी स्कूल है यह पूरे नर्वर शित्ता विकासफंद छेत्र के अधिक तर ग्रामी छेत्र के स्कूल है यहां जब हमने जाके देगा मौके पर तो बिद्ध्यालेव में सोचाले बने हुए हैं लेकिन वो सोचाले इतने गंदे हैं क्योंकि वहां पानी की सबसे बड़ी कमी है जो चात्रा हैं जो चात्रें छोटे छोटे चोटे और बड़ी भी बच्चे हैं क्योंकि अपना मेलों किया जब थे हाथ रग उनमें प्राथन, मिडल स्कुल, वाइ श कॉल भी उता जाके लिए मुखेश उता टू नली होईं लेकर उनमें पीरे के लिए बच्चों को पानी नहीं पानी है कहीं कहीं को एक kriमीटर दूर से बच्चे हैं कि फềर लानीelshा कमर यहां पर सबाल यह पैदा होता है कि इन सभी की जानकारी क्या जिला शुक्षा अधिकारी और जिले के जो आला अधिकारी है उनको है और अगर है तो इनकी बहत्री का काम अब तक क्यों नहीं हो पाया है कमर जिलेक की जो सिच्छा बाके में बरिबारी बैठे हुए है या तो उनके दोवारा गरामी छेत्रों में भिरमल ही किया जाता लग रामी छेतर में जो सरकारी स्कूल है उनकी कोई सुद्ध लेने वाला नहीं है कि कभी जाके यहां जो जो भी प्रवारी है स्कूलों में सज्चा लेके उनके दोवारा भई लापरवाई बरती आती है जो वरिष्ट अधकारियों को अबगत नहीं कराया जाए जाए यह सा सरकारी स्कूलों की तसबीर है जहाँ पर आप तस्वीरों के माध्याम से देख सकते हैं किस परकार से इस्पूल को बना है लेकिन नहीं बहाँ पर पानी की विवस्था है और नहीं स्वाचालों की विवस्था है